इन दिस वीडियो विल टॉक अबाउट इंडिया स्फर्स्ट केबल स्टेड रेल्वे ब्रेंज हाई my name is Rohit Garcha and this series is called to the point जहां पे हम लोग बात करते हैं current affairs की उन topics को उठाया जाता है जिनके prelims में आने के chances बहुत ज्यादा होते हैं so let's begin with today's video which is on the Anji Khad bridge right Anji Khad bridge कहां पे यह जम्मू के रियासे district में है you can see the picture as well तो यह पहला केबल स्टेड ब्रीज है और इस ब्रेज इस मतलब फटर ट्रिविया बता रहा हूं मैं आपको यह कहीं पूछा नहीं जाएगा आपसे जब ट्रेन निकलती है क्या इफेक्ट है पर्टिकुलर जगा पर तो यह experimental basis पे आपको जो है लगा हुआ देखने को मिल रहा है यहां पर और इसको मतलब इसकी monitoring बहुत हाई लेवल पर हो रही है फिलहाल और जब भी ट्रेन वगारा पास होगी तो यह आपको एक सेंपल की तरह काम करेगा कि इन फ्यूचर आमने टेक्नोलोजी में लेके आनी है जो करना है तो यह एक आपकी के स्टेडी की तरह काम में आने वाला है अंजी घट ब्रेज इन जम्मू रियासि दिस्ट्रिक इसमेज अपने किसी रीजन को डेवलप करना है तो आप उसको में स्टेम से कनेक्ट कर देते हो असान भाषा में कहा जाया जैसे कि अगर आपको किसी एरिया को किसी गाउं को डेवलप करना है आपने कुछ नहीं करना वहां पे connecting सटक बना दो गाउं में सटक बना दो गाउं से लेके मेन हैवे तक या मेन शहर तक आप सटक बना दो automatically development starts penetrating और यह worldwide agreed upon principle है, IMF के through recognized statement है जो मैं आपको बता रहा हूँ उन्ही के through यह आई है, तो आप जब mainstream से connect कर देते हो किसी भी region को automatically development flows तो वैसा ही कुछ यह कहना चाहरे है, यह आप एक railway plan कर रही है यह कि उसको connect करना है हमने mainstream India से, rest of the India से चली, आगे देखते है It is the first cable state railway bridge in the country and is part of USBRL Udampur, Shrinagar, Baramullah Rail Link, ठीक है यह उस project का part है Anji river क्या है, Anji river वो एक tributary है, चिनाब river की कहां से, कट्रा और रियाशी district के बीच में राइट, इट से tributary of चिनाब river, यह भी आपके सवाल रेकली पुछा जा सकता है, कि which of the following is the, is the tributary of चिनाब river, तीन कही और की देदी एक Anji लिख दिया, यह और और any सवाल, for that matter, any question for that matter, तो चुछड़ा static में fall करता है, because NCRT के अंदर जब हम यह river पढ़ते हैं, तो हम इसको इतना detail में नहीं पढ़ते हैं, और जब किसी current फिर के अंदर यह context highlight हो जाते है, तो river भी अपने आप में important हो जाते है, और यह भी important हो जाते है, कि क्या attributory है, कहां शुरू हुए, कहां पर खतम हो रही है Anji bridge forms an important link in India, Indian railways aim to connect JNK to the rest of the India, rest of the India with all weather rail connectivity, तो this bridge is all weather, यह बंद नहीं होगा कभी भी, all weather का मतलब किसी भी मौसम में ही चलता रहेगा, snowfall and all, कुछ भी यह चलेगा A large number of sensors have been placed on the NG bridge, so that the structural strength can be monitored regularly, वो यह एक example की तरह, एक case study की तरह It has been designed to handle heavy storms and wind speeds up to 213 km per hour अब थोड़ा सा वो देखते हैं कि इसके significance क्या है, वैसे main point of view से जाधा आता है हमने जो देखना था, वो mostly हम देख चुके हैं, कि first cable straight bridge कहां पे है, in which of the districts या फिर वो पूछ लेंगे कि इस river के ऊपर है, कोटे मोटे exams के अंदर ऐसा आ सकता है which of the following is the first cable straight bridge, तीन bridge के नाम और देदी है, जो recently आपने दर उदर सुने होंगे Assam बगेरा में बने हैं जो, अरुनाचर में जो ने ने bridges बने हैं, उन में से कोई नाम देदेएंगे, वो साथ-साथ और पूछ लेंगे कि इन में से कौन सा है, जो कि first cable straight bridge of railways है, है ना वैसे वहले सवाल आएंगे, इसके अंदर ये थोड़ा मेंस का है, कि the project is expected to bring social economic development, वो आए गाई, जैसे हमने पहले बोले कि ये IMF की statement भी है, of the state of Jumbo and Kashmir through enhanced connectivity within the region and with the rest of the country, है ना, और efficient all weather transportation channel provide करेगा, और इस टाइप की चीज़ है, मतलब इसको detail में ज्यादा देखने की जो है हमें जरूरत नहीं है, अभी let me tell you more about US BRL, Udampur, Shrinagar, Baramulla, Railway Link, है ना, जिसका ये part है, जिसके अंदर ये लगा हुए, ये प्रोजेक्ट जो है, USB, मैं इसको पीशे करता हूँ, मैं शादा पो दिखने रहा हुगा, USBRL, ठीक है, इस अ नेशनल प्रोजेक्ट पाइदी इंडियन रेल्वेस for construction of 272 km long broad gauge railway line through the Himalayas with the aim of connecting J&K, इस प्रोजेक्ट के बेसिकली तीन लेग्स है, वो हम देखते हैं कि तीन क्या है, ये इसके उपर मेभी सवाल आए, मेभी ना आए, ये वो पूछने के तीन पार्ट्स में है, which of the following is not part of the project, क्योंकि तीन है तो इसके उपर सवाल बनना असान है, चौथा कोई और option देके एक है तो आप देखोगे कि वो तो connect नहीं करता है इस rail link से, तो वो सब आपक अगर आप ये ध्यान से अगर आपको याद रहता है, पहला है a 25 km length going northwest from कहां से, उदंपूर्टु कट्रा, पहली length ये है, उदंपूर्टु कट्रा कहां पे है, ये रियासी district में है, और यहीं पे है आपका अंजी bridge भी, रियासी district के अंदर, पहली उसमें है, पहली leg के अंद और यहां पे क्या है, the site renowned as Vaishno Devi, a renowned site Vaishno Devi, एक pilgrimage है, एक shrine है, Vaishno Devi वो इसी length के ओपर पड़ेगी, right, next we have a 111 km track rising northeast from Katra to Banihal in Ramban district, ठीक है जी, finally, a 136 km stretch from Banihal to Baramula, going north, and then northwest with Anantanag and Shrinagar along the way, right, so final stretch के अंदर, Anantanag, Shrinagar, ये सब भी जो है, cover होंगे, और कहां शुरू है, ये बनिहाल से लेके जाएगी, ये बारा मुला तक, ठीक है, तो ये एक बहुत ही ambitious project है, और वो shape लेता जा रहा है, भीरे भीरे, क्याना मैं इसका, उदंपूर, Shrinagar, Baramula, Railway Link, उस region की connectivity को अच्छे खासे तरीके से enhance करने वाला ये particular project, before leaving, मैं आपको पता दूँ कि ये जो वीडियो आप देख रहे हो, that is solely for a prelims examination, इसके अंदर, mains point of view से कुछ भी cover नहीं करते हैं, ठीक है, if you wish to cover your mains as well, what it means is, इसकी exact translation है कि अगर आप अपनी selection ensure करना चाहते हो, so this is the course to go for, right, और it is available in both offline and online format, I won't say anything much about it, you get a 7 days free trial, we are very confident about the quality of this particular course, so you join the free trial, आप classes लीजिये, दो classes होती है week में, Saturday and Monday, तो जब आप course avail कर रहे हैं, तो थोड़ा उस सब से plan कीजिये कि आप maximum classes लगा सके, right, like avail it on Saturday में भी, और आप Saturday की class भी लगा पाएंगा, फिर अगले हफ्ते तक आप कुछ-कुछ classes लगा पाएंगे, ठीक है, इस class, जो Saturday and Monday को class होती है, यह वली, right, इस class के अंदर आपको pre and mains जो है, बोथ cover होता है, और बहुत comprehensive तरीके से current affair cover होते हैं, कि आपका overall score increase हो जाता है, सारे exams के अंदर, सारे subjects के अंदर, क्युक्कि current affair एक ऐसा module है, जिसमें बाकी सारे modules assumed है, इसमे environment भी आता है, current affairs, इसमें economy भी आती है, और इसके अंदर आपके geography भी आती है, इसके अंदर आपका culture भी आता है, इसके अंदर miscellaneous, इसके अंदर governance, quality, इसमें सब कुछ है, right? तो इसका context आपका हर-hर exam के अंदर आता रहेगा, current context जुड़ता जाएगा, तो आपका जो marks है, वो many folds जो है, वो increase होने के chances है, you take the 7 days free trial, then judge for yourself, link is in the description, इस course के अंदर basically आपको आपको तीन चीज़ें मिलती है, थोड़ा सा बता दो आपको, तीन चीज़ें मिलती है, that is आपको number one, you get classes, weekly classes, Saturday and Monday, you get weekly PDFs, आपके dashboard के अंदर, जो आपको weekly PDF मिलती है, तो उसके अंदर बहुत ही to the point, बहुत ही precise तरीके से सारे current effect होता है, आपको multiple कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, न्यूशेपस पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा-सीधा वही आप use कीजिए, और आपको काम हो जाएगा, ठीक है, number three, you get weekly test, वो भी आपको आपके dashboard के अंदर, जो हो मिल जाते हैं, and then you are good to go, thank you so much, my name is Rohit Garcha, you are watching To The Point, and this is Abhimanyu IES, a platform which has over 2200 selections in the past 23 years, and has more than 19 years of experience in this particular field, thank you so much. करेंग, आपके नहीं है, क् spun diffावफेंगिवर конце नहीं है, अत्रudiant, कि नहीं है, कि उना कर मेंचे आपको क्पको किए्छों,